ओम अज्ञानति मिरंधस्या ग्नानंजन शलाखया चक्षूरुन्मिलितम्येना तस्मै श्री गुर्वे नमहा नमो ओम विश्नु पादाया कृष्ण प्रिष्ठाया भूतले श्रीमते भक्ति वेदान्त स्वामिन इतिनामिने नमस्ते सरस्वते देवे गौरवानी प्रचारिने निर्विशेशा शुन्यवादी पाश्यात्य देशतारिने जय श्री कृष्ण चेतन्या प्रभू नित्यानंदा श्री अदुवैत गदाधरा श्री वासदी गौर भक्त व्रिंदा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा रामा हरे हरे तो भीश्म पिता महा अपनी भगवान के साथ में बड़ी ही सुन्दर जो लीलाएं भगवान की घटी थी एक युद्धा के रूप में जब भगवान के साथ में महा भारत के युद्ध में उसको याद कर रहे है भीश्म पिता महा किस परकार से भगवान ने भीश्म पिता महा की इच्छा पूर्ण की थी भीश्म पिता महा भगवान कृष्ण से वीरिय रस में संबंधित थे तो उस रस के अनुसार भगवान और भीश्म पिता महा प्रतिद्वंदी के रूप में आपस में युद्ध कर रहे थे भीश्म देखना चाहते थे भगवान को एक युद्धा के रूप में लेकिन भगवान ने तो कहा था कि मैं महाभारत में भाग नहीं लूँगा मैं अपनी व्यक्तिगत शक्ती का प्रियोग नहीं करूँगा जब दुरियोधन ने भगवान कृष्ण की सेना अपने पास ले ली थी और भगवान ने अपनी सारी सेना दुर्योधन को दे दी थी उस समय भगवान स्वयम पांडवों की तरफ भगवान ने अपने आपको लिया लेकिन भगवान ने एक शर्त कही जब अर्जुन से पूछा था कि अर्जुन तुम मुझे चाहते हो या मेरी सेना को चाहते हो और भगवान ने कहा था अगर तुम मुझे लेते हो तो मैं तुम्हारा केवल एक रत का सार्थी मात्र बन सकता हूँ मैं युद में कोई अस्तर शस्तर नहीं उठाऊंगा लेकिन अगर तुम मेरी सारी सेना चाहते हो तो तुम मेरी सारी सेना ले सकते हो तो अर्जुन ने कहा नहीं भगवान आप बिना अस्तर शस्तर के भी अगर आप मेरे साथ में रहेंगे तो यही मेरी इच्छा है और जब अर्जुन ने इस परकार से भगवान को मांगा था दुरियोधन बड़ा प्रसन हो गया था दुरियोधन तो यही चाहता था कि भगवान की सारी सेना उसके पास में आजाए और वो सोच रहा था कि मूर्ख अरजुन उसने भगवान को अपने पक्ष में कर लिया है लेकिन क्या फाइदा है भगवान जो है अस्त्र भी नहीं उठाएंगे शस्त्र भी नहीं उठाएंगे लेकिन भगवान की सारी की सारी सेना अब मेरे पास में है तो अब भीश्म पिता महा जो है इस द्वंद में थे कि वो तो भगवान के साथ में जो उनका रस जुड़ा था वो वीरिय रस में था वो भगवान को योद्धा के रूप में अपने प्रतिद्वंदी के रूप में उनकी सेवा करना चाहते थे लेकिन भगवान ने तो कह दिया कि मैं तो अस्तर शस्तर उठाने वाला नहीं तो अब ये कैसे संभव होगा भीश्म पितामा की इच्छा कैसे पूर्ण होगी तो देखिए भगवान ने भीश्म पितामा की इच्छा को कैसे पूर्ण किया इसको याद कर रहे हैं भीश्म पितामा जुद्ध के समय में क्या हुआ हमें सबको ग्यात है कि भीश्म पिता महा उनका सने जो है पांडवों के साथ में था वो कौरों के पक्ष में जरूर थे लेकिन उनकी सहानुभूती उनका सने जो है पांडवों के साथ में था तो दुर्योधन ने भीश्म पिता महा का बड़ा अपमान किया उन्होंने कहा, हे पिता महा, तुम किस परकार के योद्धा हो अपने संबंद के कारण, पांडवों के साथ स्ने के कारण तुमने अर्जुन का वद अभी तक नहीं किया है तो इस परकार से अनेकों परकार से भीश्म पितामह के उपर उन्होंने कलंक लगाया और उनका अपमान किया और शत्रिय जो है इस परकार के अपमान को सहन नहीं कर सकता है तो भीश्म पितामह ने प्रतिग्या की उन्होंने कहा कि जो विशेश परकार से मेरे पास में जो पाँच बान हैं जो विशेश रूप से पांडवों के वद के लिए बनाए गए हैं मैं कल उनका परियोग करूँगा और उनके द्वारा पांचो पांडवों का वद कर दूँगा तो ये सुनकर के दुरियोधन बड़ा निश्चिन्त हो गया बड़ा खुश हो गया और उसने क्या किया पांचों के पांचो बान जो है अपने पास में रख लिए तो अब भगवान क्रिश्चन तो अंतर्यामी है सब जानते हैं भगवान समझ रहे हैं कि भीश्म पिता महा ने इस परकार की प्रतिग्या की है कि कल अगले दिन इन पांचो बानों के दुआरा जो विशेश रूप से पांडवों के वद के लिए बनाए गए है इनके दुआरा मैं पांडवों का वद करूँगा तो भगवान ने अगले दिन का युद्ध प्रारंब होने से पहले अर्जुन के दुआरा चतुराई से जाकर के दुरियोधन से ये पांचो बान जो है मंगवा लिए दान के रूप में ले लिए और उसके कारण जो है अब ये बान भीश्म पितामा के पास में नहीं थे तो भीश्म पितामा को समझ में आ गया कि भगवान ने पांडवों की रक्षा करने के लिए वो पांच बान जो है अर्जुन के दुआरा जो है अपने पास मंगवा लिए है तब भीश्म ने एक और प्रतिग्या की तो भीश्म पितामा ने कहा कल युद्ध में मैं इतनी तीवरता के साथ में युद्ध करूंगा कि या तो अर्जुन का वध निश्चित है या फिर भगवान को अपना वचन तोड़ना पड़ेगा उसकी रक्षा करने के लिए अगर भगवान स्वयम अपना अस्त्र शस्त्र उठा करके अगर वो उसकी रक्षा करेंगे तब मात्र मैं अर्जुन की जान को बक्ष दूँगा अन्यता कल अर्जुन का वद निश्चित है तो ऐसा कहने के पस्चात अगले दिन भीश्म पितामह ने इतना घंगोर युद्ध किया अपनी तरफ से कि अर्जुन का रथ जो है तितर बितर हो गया और अर्जुन पूर्ण रूप से गायल हो गय और अब जो है जब भगवान ने देखा कि अब किसी भी समय भीश्म जो है अर्जुन का वद कर सकते हैं अब और कोई चारा नहीं रह गया है क्योंकि अर्जुन इस परकार की परिष्थिती में पहुँच चुके है कि उनके सारे अस्त्र शस्त्र ध्वस्त हो चुके है रत तूट चुका है तब भगवान ने जो है तुरंत अर्जुन की रक्षा करने के लिए और भीष्म की इच्छा पूरी करने के लिए अर्जुन की रक्षा करने के लिए और भीष्म पिता महा की इच्छा पूरी करने के लिए उनकी इच्छा थी वो भगवान को अस्त्र पकड़ करके शस्त्र पकड़ करके उनके उपर हमला करें और वो भगवान के उपर हमला करें वो भगवान के साथ में इस परकार से युद्ध करें इस परकार के रस का अस्वादन प्रेम के रस का अस्वादन वो करना चाहते थे तो अब भगवान जो है असल में देखा जाए तो भगवान के लिए कोई मुश्किल नहीं है अर्जुन की जान को बचाने के लिए भगवान के लिए कोई मुश्किल नहीं है कि वो बिना अस्त्र उठाए अर्जुन की जान बचा सके लेकिन भगवान अपने भक्त की इच्छा को पूरी भी करना चाहते हैं और सारे संसार को भगवान ये दिखाना चाहते हैं कि मैं अपने वचन को तोड सकता हूँ अपने भक्त के वचन को पूरा करने के लिए अभी देखिए भगवान ने वचन क्या दिया था अपने लिए मैं युध में अस्त्र शस्त्र नहीं उठाऊंगा तो भगवान अब इस वचन को तोडने के लिए तयार है और भगवान का दूसरा वचन क्या है मैं हमेशा अपने भक्तों की रक्षा करूंगा तो अब अरजुन की भगवान को रक्षा करनी है किसी न किसी परकार से दूसरा भगवान जो है भीश्म पितामा की इच्छा भी पूरी करना चाहते है उनकी इच्छा क्या है भगवान अस्त्र लेकर के मेरी तरफ प्रहार करें उनकी इच्छा इस परकार से है तो भगवान उनकी इच्छा पूरी करने के लिए अरजुन की रक्षा करने के लिए अपने वचन को तोड़ने के लिए भगवान तयार है इसलिए भगवान को भक्त वत्सल कहा जाता है तो तुरंद भगवान ने क्या किया भगवान ने रत का पईया निकाला उनके पास में उस समय अस्त्र शस्त्र नहीं थे और चक्र की भाती भगवान ने जो है जैसे उनका सुदर्शन चक्र है उस परकार से भगवान रत के पईयों को घुमाते हुए भगवान ने जो है भीश्म पितामा के उपर प्रहार करना प्रारम किया भगवान जो है उनकी तरफ भागे भागवतम में कहा है भीश्म पितामा याद कर रहे हैं ये प्रहार भगवान का इस परकार से था जिस परकार से शेर जंगल का राजा जो है हाथी के उपर हमला करता ह क्रोधित हो करके तो ठीक इसी परकार से भगवान जो है क्रोधित हो करके रत का पईया लेकर के भगवान जो है भीश्म पितामा की तरफ भाग रहे है और वो याद कर रहे हैं भीश्म पितामा की उस समय में भगवान के सुन्दर चेहरे को देख करके वो मुस्कुरा रहे हैं और अपनी तरफ से भगवान की सेवा करने के लिए तीर धनुष से बाणों की वर्शा कर रहे हैं जिसके दुआरा भगवान के अलग अलग भाग में अनेको परकार से भगवान घायल हो रहे है और भगवान के शरीर से लहू मानो निकल रहा है भगवान का शरीर तो अध्यात्मिक है ना तो भगवान का शरीर इस परकार से छेदा जा सकता है किसी अस्त्रों के द्वारा और शस्त्रों के द्वारा लेकिन भगवान इस लीला में ये प्रदर्शन करना चाहते थे क्योंकि ये इच्छा थी भीश्म पितामा की तो भगवान जो है भाग रहे हैं भीष्म पितामा की तरफ प्रहार करते हुए और भगवान के शरीर से लहू निकल रहा है भगवान के केश जो है लहरा रहे है यहां तक कि भगवान इतने करोधित है उनको ये ध्यान भी नहीं है कि जो उन्होंने ऊपर से जो कपड़ा पहना वुआ है भगवान का वो भी जो ही रास्ते में गिर गया है यहीभी भगवान को ध्यान ने, लेकिन फिर भी भगवान क्रोदित हो करके जैसे भीश्म पितामाहने कहा था कि अगर भगवान अstar और शाष्ट्र उठाएंगे इस परकार से अपनी प्रतिग्या को तोडेंगे, अपने वचनों को तोडेंगे, तब जाकर के मैं अरजुन की जान को बक्ष दूँगा, उनको छोड़ दूँगा, तो जब भगवान इस परकार से भीश्म पिता महा की उनकी इच्छा पूर्ण हुई, तब जाकर के भीश्म पिता महा ने अरजुन को जो है वहाँ पर छोड़ दिया, और अपने अस्तर शस्तर सब छोड़ करके भगवान को जो है उन्होंने प्रणाम किया, उस दिन का युद उस परकार से समाप्त हो गया, तो भीश्म पिता महा ये सुन्दर लीला उसका जो है स्मरन कर रहे हैं, वो बता रहे है अपनी प्रार्थनाओं के दुवारा भगवान कृष्ण से कह रहे हैं, और इस परकार से भगवान से प्रार्थना करने के पस्चात, वो भगवान से कहते हैं कि भगवान आप इसी तरीके से यहाँ पर मेरे सामने खड़े रहिए, जब तक मैं अपने प्राणों का त्याग ना कर दूँ, भीष्म पिता महा को इच्छा मृत्यू प्राप्ति थी, अपनी इच्छा के अनुसार वो अपने प्राण त्याग कर सकते थे, तो जब भगवान वहाँ पर खड़े थे, भगवान के ओपर पूर्ण रूप से ध्यान केंद्रित करने के पस्चात, भीष्म प पिता महा ने अपने प्राण त्याग दिये, और भागवत में कहा है अपने प्राण त्यागने के बाद में सीधे भगवान के धाम में, अध्यात्मिक धाम में उन्होंने प्रवेश किया, और जैसे ही उन्होंने अपने प्राण वहाँ पर त्यागे, उस समय आकाश से भूल बजाए, अनेकों परकार से नगाडे बजाए, फूलों की वर्षा की महान योध्धा भीश्म पिता महा जो है भगवान के समक्ष खड़े हो करके उन्होंने प्राण त्याग किये और वापस भगवत धाम को वापस लोट गए। तो कुछ देर के लिए तो महराज युदिष्ठिर फिर दुबारा शौक में डूब गए, लेकिन जिस परकार से भीश्म पिता महा ने उनको सुंदर वचन समझाए थे, किस परकार से उन्हें राज्य करना चाहिए और भगवान कृष्ण ने जिस परकार से उनको निर्देश दिये थे, संदेश दिये थे, उस परकार से अब भीश्म पिता महा के कहे अनुसार, भगवान के कहे अनुसार, युदिष्ठिर महराज अब राज्य चलाने लगे, और बताया जाता है, इतने बढ़िया परकार से, धार्मिक रूप से, जब महराज युदिष्ठिर अपना कोई कमी नहीं थी, सब कुछ भरपूर था, यहां तक कि प्रकृति का भी कोई इस परकार का सम्हार नहीं था, जैसे आज कल हम देखते हैं बाड आ जाती है, ज्वालमुकी फट जाते हैं, इस परकार का प्रकृति का भी कोई जो है, उसके द्वारा भी किसी परकार की समस्य रहा है तब भगवान ने आज्या ली युदिश्टिर महराज से और अब भगवान जो है द्वारका की तरफ वापस प्रस्थान करना चाहते हैं तो भगवान द्वारका में प्रस्थान करेंगे और आगे जो है परिक्षित महराज की कथा के बारे में शौनकादी रिशी पू और श्रीधाम वरंदावन की महिमा का पूरे विश्व में प्रचार हो। मतुरा वरंदावन में निर्माना धीन गगन चुम्भी वरंदावन चंद्रोधै मंदिर श्रील प्रभुपात के इस उतेश को समर्पित है। यह परियोजना वरंदावन को विश्व मान चित्र पर एक अनपमचवी प्रदान करेगी। इसकंद पुराण में उलेखित है कि भगवान श्री कृष्ण के लिए एक मंदिर का निर्मान प्रारंब करने मातर से साथ जन्मों में किये गए पापों का नाश हो जाता है। और ऐसा करने वाला व्यक्ति नर्की लोगों में कष्ट भोग रहे उसके पूर्वजों को मुक्त कर सकता है।